गाइस यहाँ पे अगर आपके पास कोई भी smartphone है तो आपको सभी लोग रिकमेंड करते हैं कि आपको अगर अच्छा battery backup चाहिए, अगर आपका जो बैटरी का हेल्थ आपको अच्छा चाहिए, लॉन्ग लास्टिंग चाहिए, तो आपको क्या है अपने फ़ोन को कभी भी है अपने फ़ोन को इतने परसेंट तक ही चार्ज करना चाहिए और उसके बाद चार्ज नहीं करना चाहिए, या फिर इतने परसेंट जब कम हो जाता है उसके बाद ही चार्ज में लगाना चाहिए। लेकिन गाइस क्या आपको कभी किसी ने ये बताया है कि चार्जिंग का सही टाइम क्या होता है, किस टाइम में जो है आपको अपने फ़ोन को चार्ज नहीं करना है और किस कंडीशन में आपके अपने फ़ोन को चार्ज करना है? गाइस अगर आप ये फॉलो नहीं करते हो तो मैं बता रहा हूँ गाइस, आप ये जो फॉलो करते होगे 80% तक चार्ज नहीं करना चाहिए, उससे ऊपर 80% से ऊपर नहीं करना चाहिए और 20% के बाद ही चार्ज में लगाना चाहिए, उससे भी ज़्यादा आपका जो फ़ोन है वो डैमेज हो रहा होगा, उससे भी ज़्यादा आपकी बैटरी की हेल्थ डैमेज हो रही होगी अगर आप सही टाइमिंग में चार्ज नहीं करते हो। गाइस स्पेशली जो गेमिंग करते हैं उसके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। वीडियो पूरा देखना गाइस, सब कुछ समझ में आ जाएगा और battery backup और बैटरी का हेल्थ भी आप अच्छा कर लोगे। तो गाइस यहाँ पे स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और यहाँ पे गाइस सभी लोग बोलते हैं, मैं ये नहीं बोलूँगा गाइस कि ये बिल्कुल भी गलत है। यहाँ पे गाइस मैंने जो है कस्टमर केयर से बात भी करी है, उन्होंने भी मुझे रिकमेंड किया है कि यहाँ पे क्या है, अपने फ़ोन को आप कभी भी 80% से ज़्यादा चार्ज मत करिए। और वहीं पे गाइस आपका फ़ोन अगर 20% से नीचे आ जाता है उसके बाद आपको अपने फ़ोन को चार्ज में लगाना है, देन 80% तक चार्ज हो जाता है, उसके बाद जो है आपको अपने फ़ोन को चार्जिंग से निकाल देना है। मतलब सीधा गाइस कि आपको टोटल 100% चार्ज नहीं करना है कभी भी। अगर आपको एक अच्छा बैटरी लाइफ चाहिए और लॉन्ग लास्टिंग बैटरी चाहिए, आपको क्या है इससे जो है बैटरी का हेल्थ अच्छा होगा, ज़्यादा दिन आपका बैटरी अच्छे से चलेगा। ये बिल्कुल सही है गाइस, मैं नहीं बोलता बिल्कुल भी गलत है ये। कस्टमर केयर ने भी मुझे सजेस्ट किया ये। लेकिन गाइस एक इम्पॉर्टेंट बात ये भी है कि आपको जो है एक सही टाइमिंग होता है गाइस चार्ज करने का फ़ोन को। मैं आपको बताता हूँ गाइस, स्पेशली जो गेमिंग करते हैं अपने डिवाइस के साथ, तो वो लोग क्या करते हैं गाइस, ऐसा मैं भी करता हूँ इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि गेम करते हैं, गेमिंग करते हैं या फिर कोई भी हैवी टास्क करते हैं, अगर आप गेमर नहीं हैं तो भी आप अगर कोई हैवी टास्क करते हैं तो क्या होता है, कई लोगों का फ़ोन बहुत ज़्यादा हैवी टास्क करते हैं कंटिन्यू, हमारा जो फ़ोन है वो हीट हो जाता है, हीट होता है गाइस। तो ऐसे में क्या होता है, सपोज बहुत देर मैंने गेमिंग कर ली 2-3 घंटा, उसके बाद क्या है मेरा फ़ोन जो है वो हीट हो गया। तो यहाँ पे गाइस कोई कोई जो है 4-5 घंटा कंटिन्यू गेमिंग करते हैं, क्योंकि Samsung Galaxy M51 में सात हज़ार एम एच की बैटरी है तो बैटरी बहुत जल्दी डाउन नहीं होती है, तो 5 घंटा का तो आराम से जो है बैकअप दे देता है। स्क्रीन ऑन टाइम 5 घंटा आप गेमिंग कर सकते हो। तो गाइस उसके बाद क्या होता है, आप 2-3 घंटे गेमिंग कर लिए, उसके बाद आप बोर हो गए या फिर कुछ और हो गया, आपको अचानक कोई बुला लिया, तो उस टाइम क्या रहता है, आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा वार्म करता है और हीट भी होता है किसी किसी का फ़ोन। तो उस वार्म टाइप में गाइस क्या होता है कि कोई बुला लिया या फिर कहीं जाना है या फिर बोर हो गए, तो उस टाइम क्या करते हैं अपन खाली टाइम में फट से जो है अपने फ़ोन को चार्ज में लगा देते हैं। तो ये गाइस सबसे बड़ी गलती है जब आपका फ़ोन थोड़ा सा वार्म है और उसी टाइम जो है आप फट से अपने फ़ोन को चार्ज में लगा देते हो। ऊपर से गाइस आजकल के जो फ़ोन है फास्ट चार्जिंग के साथ आते हैं, तो ये जो आपके बैटरी को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालती है गाइस। आपके बैटरी की परफॉर्मेंस जो लाइफ लाइन होती है आपकी battery day to day life में, आप बोलते हो ना कि battery backup जो है पहले बहुत अच्छा था बट अभी जो है battery backup अच्छा नहीं है, ये इसी वजह से होता है। आप सडनली अपने फ़ोन को कभी भी चार्ज में मत लगाइए। यहाँ पे गाइस मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों, क्योंकि गाइस होता है क्या है, अपना जो फ़ोन है वो हीट हुआ रहता है, उस टाइम वार्म रहता है और अचानक से जो है आप उसको चार्ज में लगा देंगे तो आपका जो है बैटरी के हेल्थ पे जो है वो फ़र्क पड़ेगा। फ्यूचर में गाइस जो है आपका बैटरी धीरे धीरे आपको जो है अच्छा बैकअप नहीं देगा जैसा कि पहले देता था। और यहाँ पे गाइस ये बात भी आपको ध्यान में रखना है कि आप जब नया फ़ोन लिए थे तो आप कम ऐप यूज़ करते थे, कम टास्क परफॉर्म करते थे, कुछ ही टास्क परफॉर्म करते थे, पर धीरे धीरे क्या होता है हम नए नए एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं, डे टू डे लाइफ में हमको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो उस टाइम में क्या होता है यूज़ करते करते गाइस होता क्या है कि बैटरी का जो बैकअप है पहले हम लोग को बहुत मिलता था, लेकिन गाइस कुछ महीने बाद जो है बैकअप कम हो जाता है। एक रीज़न ये भी है गाइस कि डे टू डे लाइफ में यूज़ भी बढ़ जाती है और साथ में गाइस ये जो मैंने आपको बताया कि हम लोग सडनली आपका फ़ोन वार्म है, हीट है, गर्म हुआ है और हम लोग फट से वहाँ पे चार्ज लगा देते हैं, अचानक से चार्ज, वो भी फास्ट चार्ज हम लोग लगा के चले जाते हैं, फिर फट से चार्ज हो जाता है। उसके बाद गाइस हम लोग फिर आते हैं, अगर फिर फुर्सत मिला उसके बाद फिर से हम लोग क्या है स्टार्ट कर देते हैं खेलना या फिर मोबाइल को यूज़ करना। इस यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या नहीं करना है। पहली बात तो ये गाइस कि आपका फ़ोन हीट है, आप मतलब अभी अभी टास्क परफॉर्म किए हो, अचानक से चार्ज में, आपको क्या है ये नहीं, आपको ये जो है नहीं करना है, आपको सडनली अपने फ़ोन को चार्ज में नहीं लगाना है। और वहीं पे गई यहाँ पे कई लोग ऐसा क्या करते हैं कि थोड़ी देर फ़ोन यूज़ करते हैं, उसके बाद कोई बुला लिया, ऐसा मैं भी करता हूँ इसलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, कोई बुला लिया अचानक तो क्या करते हैं, टाइम बचा है फट से चार्ज में डाल देते हैं फ़ोन को और फिर निकल जाते हैं। तो ये भी आपको नहीं करना है गाइस कि आप थोड़ी देर यूज़ किए फिर फट से थोड़ा टाइम है तो चार्ज में लगा देते हैं, टाइम है तो फिर से चार्ज में लगा देते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है गाइस। मतलब ये है गाइस कि आपको अपने फ़ोन को बार बार चार्ज में नहीं लगाना है। जब भी आपको टाइम मिला आप फट से चार्ज में लगा दिए, फिर थोड़ी देर बाद आप यूज़ करना स्टार्ट कर दिए, फिर से आप जो है अपने फ़ोन को चार्ज में लगा दिया अगर आपको थोड़ा भी खाली टाइम मिल रहा है, तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। प्लस गाइस यहाँ पे क्या है, कई लोग ऐसा करते हैं कि फ़ोन को चार्ज में लगाकर यूज़ करते हैं, चार्ज में लगाकर गेमिंग करते हैं, तो ये काम भी आपको नहीं करना है। अगर आपको लॉन्ग लास्टिंग आपकी बैटरी की हेल्थ जो है आपको अच्छी चाहिए, और बहुत सालों तक अच्छा आपको बैकअप दे अगर आप चाहते हो तो आपको ऐसा नहीं करना है। अब गाइस ऐसा डे टू डे लाइफ में आपको नहीं करना है। बाकी अगर इमरजेंसी है गाइस, आपको कहीं जाना है सडनली, तो उस टाइम तो चार्ज में लगाना ही पड़ेगा। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ गाइस कि हमेशा आप इसको फॉलो करिए, बट आप कहीं कभी जाते हैं अचानक जाना पड़ रहा है तो उस टाइम जो है थोड़ी देर के लिए आपको चार्ज में लगाना पड़ेगा अगर आपका बैटरी कम हो गया है तो उस टाइम में आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन guys day to day life की मैं बात कर रहा हूँ, जनरली ऐसा कोई आपको इशू नहीं है, अर्जेंटली कहीं नहीं जाना है, तो उस टाइम में गाइस आपको क्या है, अचानक आपको अपने फ़ोन को बार बार चार्ज में नहीं लगाना है। एक बार चार्ज करिए गाइस और 80% से ऊपर चार्ज करिए, बट 100% मत होने दीजिए। और 20% जब डाउन हो जाता है, 20 से भी नीचे आ जाता है, उसके बाद आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाइए। तो गाइस यहाँ पे अब मैं इस चीज़ का सोल्यूशन बता देता हूँ कि जो गेमिंग करते हैं और फ़ोन उनका वार्म रहता है उस टाइम और फ़ोन हीट होते रहता है और तुरंत जो है आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगा देते हो, तो उस टाइम गाइस आपको ऐसा नहीं करना है। उस टाइम गाइस आपको क्या करना है, जब गेमिंग कर रहे हो और अचानक चार्ज में लगा रहे हो तो ऐसा नहीं करना है गाइस। आप गेमिंग किए हो तो आपका जो है फ़ोन वार्म हुआ होगा, गारंटी है गाइस, क्योंकि गेमिंग करने के टाइम जो है फ़ोन थोड़ा सा हीट होता है, गर्म हो जाता है। और अगर आप एडिट करते हो वीडियो तो रेंडरिंग के टाइम जो है आपको जो है, अगर आप ज़्यादा एक जी बी दो जी बी का अगर वीडियो रेंडरिंग करा रहे हो, एक्सपोर्ट करा रहे हो, तो उस टाइम जो है आपका जो है प्रोसेसर जो है बहुत हैवी टास्क परफॉर्म करता है, तो उस टाइम में भी आपका जो है फ़ोन वार्म हो सकता है। बाकी अगर बहुत ज़्यादा आप स्क्रीन ऑन टाइम यूज़ कर रहे हो फ़ोन को, Instagram वगैरह, तो उस टाइम भी कभी-कभी जो है आपका फ़ोन हल्का सा वार्म हो जाता है। इस कंडीशन में करना क्या है, आपको जो है अपने फ़ोन को थोड़ी देर के लिए जो है ऐसे ही स्टैंड बाई रख देना है। आपको अपने फ़ोन को थोड़ी देर के लिए रख देना है। आपको पता है गाइस, स्मार्टफोन अगर वार्म होती है, मतलब गर्म होती है, तो जल्दी से, बहुत जल्दी अगर आप कुछ भी टास्क परफॉर्म नहीं करोगे तो बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है टेम्परेचर। तो आपको क्या अपने फ़ोन को थोड़ी देर के लिए टेम्परेचर नॉर्मल होते तक आपको रुकना पड़ेगा, उसके बाद गाइस आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगा सकते हो। लेकिन गाइस सडनली अगर अचानक आप गेमिंग कर रहे हो, आपका फ़ोन गर्म है और आप चार्ज में लगाते हो, तो आपके बैटरी के हेल्थ को बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है इससे। तो गाइस होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा, सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। ये एक नया ट्रिक था गाइस, इस चीज़ के बारे में आपसे आज तक किसी ने बात नहीं करी होगी कि चार्जिंग का सही टाइमिंग क्या होता है, किस टाइमिंग में हम लोग को चार्ज नहीं करना चाहिए, किस टाइमिंग में हम लोग को चार्ज करना चाहिए। तो यहाँ पे गाइस आपको सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। और अब गाइस आप डे टू डे लाइफ में ऐसा अपने फ़ोन के साथ करेंगे तो आपका जो है battery backup और बैटरी का हेल्थ जो है वो अच्छा खासा होगा। और अभी भी गाइस मेरे Samsung Galaxy M51 में जब मैं सुबह अपने फ़ोन को चार्ज करता हूं तो उसके बाद मैं नेक्स्ट डे में ही फ़ोन को चार्ज करता हूं, उससे पहले मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है बैटरी को चार्ज करने की फ़ोन को। और दिन भर गाइस मैं इसी फ़ोन से वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, एडिट करता हूँ, Instagram चलाता हूँ, और भी कॉलेज के कुछ काम वगैरह होते हैं, और भी कोई भी काम करना होता है, वीडियो देखना होता है, सारा कुछ मेरे पास एक ही फ़ोन है, इसी फ़ोन से होता है दिन भर। और मेरा जो है बैटरी नेक्स्ट डे ही चार्ज होता है मेरा फ़ोन, तब तक जो है मेरे फ़ोन में बैटरी अच्छा खासा ही रहता है। मतलब नेक्स्ट डे भी गाइस 25% बैटरी मेरा जो है मैक्सिमम बचा ही होता है और मिनिमम गाइस 9 या 8% बैटरी जो है मेरे फ़ोन में रहता ही है। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना and thanks for watching guys.